इन दिनों दिन में भी उनिंदा उनिंदा सा लगता है, मोसम की वज़ा से अक्सर सूस्ती का अनुभव होता है, सूस्ती के समय में आप ठका हुआ महसूस करते हैं, ऐसी अवस्ता में आपको शारिरिक या मानस्तिक रूप से ठकावट होती है, मोसम के अतिरिक्त सूस्ती की भी हो सकती है जैसे डी हाइडरेशन किड्नी खराब होना इस्ट्रोक और खराब पोशन आदिश शामिल है खुद को हमेशा तरो ताजा रखने के लिए शुरुआती तोर पर अपने खान पान पर ध्यान दे अपने खाने में कुछ ऐसी चीजे शामिल करें जो आपको तरो ता होते हैं बिना मलाई वाले दही का सेवन करने से आपका आलस और सुस्ती दूर हो जाएंगी वैसे आपको बता दे दही ना केवल प्रोटीन में उच्च है बलकि यह आपकी पाचन शक्ति को भी मजबूत करता है यह इम्यून सिस्टम और दिल की सेहत के लिए भी काफी करा या ब्लड शूगर वजन नियंतरन के लिए संभावित लाप प्रदान करता है दलिया में मौझूत कार्बोहाइट्रेट ग्लाइकोजन के रूप में आपकी बॉड़ी में जमा हो जाता है इसलिए यह चुस्ति भगाने के लिए बहुती जादा फाइदे मंद होता है च चॉकलेट स्ट्रोक के खत्रे को कम करता है यह ब्रेन और इसकीन के लिए भी काफी जादा फाइदे मंद होती है ज्यादा थकान वह तनाव होने पर ग्रीन टी पीने से लाप होगा यह शरिर को उर्जा और एकागरता बढ़ाने में साहयता करती है यह वजन घटाने में भी मदद करती है यह फेट को बर्न करती है और शारिरिक प्रदर्शन सुधार में भी काम करती है ग्रीन टी बैक्टिरिया को मार कर स्वास्थ में सुधार करती है और संक्रमन के जोखिम को कम करती है इसके अलावा सोप में फाइबर की महत्वपूर्ण मात्रा होती है फाइबर बी सिक्स और फाइटो नुट्रियंट सामागरी से भरपूर सोफ कोलेस्टरोल की कमी के साथ साथ दिल के स्वास्त में भी मदद करता है आपको बता दे कि सोफ केवल माउथ फ्रेशनर ही नहीं इसमें भी कई गुण होते हैं इसमें केलशियम, सोडियम, आईरन और पोटेशि पाया जाता है जो आपकी शरीर की सुस्ती को भगाने में बहुती जादा मददगार होता है इसके साथ ही पानी भी सुस्ती भगाने में बहुती जादा सहयक होता है पीने का पानी शरीर में तरल पधार्त के संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है शरीर में तरलता होने की वज़ा से यह पाचन, ब्लड सर्कूलेशन, लार का निर्मान, पोशक तत्वों का परिवहन और शरीर की तापमान को रख रखाओं में सहयता करता है, इसलिए जब भी आपको आलस महसुस होता हो तो आप एक इलास ठंडा पानी भी पी सकते हैं, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, ताकि ये चानकारी आपके साथ सभी को मिल सकें, इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि आने वाली हेल्थ रिलेटेड टिप्स आपको हमेशा मिलती रहे, धन्यवाद